सफल बने समर्थ बने पावन बने जिवन नीठी मुरली सुनके पाए सुख सघन आज का चिन्तन आज का चिन्तन अशरीरी बनने की ड्रिल नंबर वर्न ड्रिल है इससे बाई मंडल में सन्ना डचा जाता है बाप का डिरेक्शन है इसी ड्रिल का अभ्यास करो दुनिया के अनिक विगनों के बीच में रहते हुए एकरस और खुशी में कौन रह सकता है बाव पूछ रहे हैं कि दुनिया के अनिक विगनों के बीच रहते हुए एकरस और खुशी कौन रह सकता है जो किसी भी विगन की परवान नहीं करते बावगतिं तुम्हारे दुश्मन तो ओने के? बीगने डालेंगे, कलंक लगाएंगे, गाली देंगे लेकिन याद रहे कि कलंक लगने से ही तुम कलंगी धरबनते हो केते हैं सुध किष्णी ने चौधे का चन्दमा देखा इसे लिए उस पर कलंक लगे लेकिन अभी तुम बच्चो पर बहुत कलंग लगते हैं अंत में तुम कहेंगे है भारत पासी हूँ देखो तुमने बहुत कलंग लगाए और हम अभी कलंगी धर बनते हैं बच्चो प्रती शिबावा का फर्मान है शिबावा कहते हैं मैं डिल टेचर हूँ न तो कौन से डिल करना है अशरीरी भाव बच्चे स्वधर्म में टिक जाओ मनमना भव मामे कम याद कर इहत जानते हो अब धर्म की गलानी है गिता में है यदा यदा ही धर्मश्य गलानी रभवती भारत ये श्लोक जन जनमांतर हम गाते आए जब से भक्ति मार्क शुरू हुआ गिता का पाठ करते आए श्री भावा की पुजा करते आए वो ही श्री भावा अब कहते हैं मामे कम याद करो तुम पर फिर से माया का परचाया पड़ गया है तो इसलिए बाव केते हैं माया जीत भावा श्री कृष्ण को कृष्ण परी में याद करो ज्यान का दाता कोई श्री कृष्ण नहीं है वो तो है शिव शिव की ही पुजा होती है उनको परमात्मा कहा जाता है तुम सब ब्राम्हन उनको याद करेंगे अगर कोई शुद्र यहां और कोई ख्यालत में बेठा होगा तो बाई मंजल को खराब कर देगा उस एक के जब भी याद करेंगे मतलब सरविशक्तिवान परमात्मा को तो सन्नाट चा जाएगा जैसे कोई मरता है तो सन्नाट चा जाता है आतमा के अशरीर होने का प्रभा पड़ता है तो अब बाबा कहते हैं तुम सब आतमाओं को बापस ले जाओंगा बाबा कहते हैं मैं आता ही हूँ तब जब राज्योग सिखलाना है भारत के उपर ही यह सारा खेल है हीरो हीरो हीन का पार्ट भारत वसियों को मिला हुआ है बास्तम में बंदे मातरम भी इन माताओं को कहा जाता है वो लोग तो भूमी को मातरम कहते हैं भूमी तो तत्त्त्त हैं उनको थोड़ी ही माता कहा जा सकता है इस धर्नी में रहने वाली तुम माताय हो तुमको बंदे मातरम कहा जाता है वो भूमी को बंदे मातरम कहते हैं तो भूत्फुजा होगे अभी तुम बच्चे योगवल से अपनी बादशाही लेते हो सब मेहनत करते रहते हैं पवित्रबंद बादशाई लेने के लिए, जिस तरफ सक्षतकर सर्व समर्थ सक्तिवान है, उनकी ही जीत होनी है, अब तुम्हारा रियल पार्ड है, तुम समझा सकते हो, वही हमारा बाप टीचर सद्गुरु है, वही मनिशिश्ष्टी का वीजरूप है, रचैता है, सब जिव आतमाओं का बाप है, बाबा केते हैं, उनको सरवाफी कैसे कहेंगे, बाप तो उपर रहने वाला है, तो दुख में उनको याद करते हैं, वो तो तब आते हैं, जब धर्म गलानी होती है, बाबा केते हैं, हमारी भूमी, जन्म भूमी भारत के रहवासी जब दुखी होते हैं, तब मुझे आना पड़ता है, परमात्मा की जन्म भूमी भारत है, या अक्षर कोई के मुख से कभी निकलेगा नहीं, अगर सब परमात्मा हो, तो सब की जन्म भूमी भारत होगी, बाबा केते हैं, सभी, सभी को मुक्ति धाम ले जाता हूँ, अगर सभी धर्म वालों को जो धर्म स्थापना करते हैं, सब को ले जाता हूँ, जब उन्हों को यह मालुम पड़े, कि हमको मुक्ति देने वाला बाबा है, वो भारत में जन्म लेते हैं, तो भारत बहुत बड़ा भारी तर्थ बन जाए, समझो सभी को मालुम पड़े, प बहुत बहुत खोश होंगे कि ओहो हमारा बाबा जो इन गुरुओं आदी को भी मुक्ति देते हैं उनका जनम भारत में होता है। पहचानेंगे तो नौलेश से और क्या देखेंगे। ब्रामण भी जो किसी की सोल आती है तो उनके भी बोलने से भी पहचान होती है ना कि कोई और बोल रहा है। बिगर बोलने से पहचान कैसे हो सकती। बात करने से मालूम पड़ेगा। बरबर फलानी आत्मा है शिवावावी जब। नौलेश दें तब समझें कि शिवावा बलते हैं जब ब्रमातन में जब गुलजदादीतन में आये। यह सिवावावी बाप के कोई समझा ना सके। कभी कभी कोई कहते हैं हम शिवावा से बात करें परन्तू उनको पहचानेंगे कैसे। समझ भी नहीं सकेंगे। बुद्धी से समझना चाहिए कि यह नौलेश बावा की सिवावा को दे नहीं सकता होई। देखो कहां कहां बच्चियां विगरब। देखें तडब रही हैं शिवाव से मिलें। जरूर उनकी ताकत हैं जो खिषती हैं वोशिश होती हैं। तो उन्हों को सफेद पोश का सक्षतकार कराते हैं। इसलिए बाबा कभी हमारे ड्रेस बदलने नहीं देते हैं। तो उनकी नलेज तो मालूम पड़ता हैं। बहुत उको भिन्न भिन्न प्रकार के सक्षातकार होते हैं। परंतो उसे क्या फाइदा। तुम्हारा काम नलेज से हैं। यह नलेज कोई दे ना सके। तो यह सारा गुप्त पाट हुआ। कहते हैं। मैं आत्मा का रूप धारन कर। इसलिए प्रेस कर जाता ह। तो यह नलेज इतनी बाबा ही देते हैं। हम थोड़ी जानते हैं, बावा देखो कितनी कमाल करते हैं कहते हैं, मुझे अपनी वारिस बनाए मैं तुम्हारी इतनी सिवा करूँगा जो तुम्हारा बच्चा भी कभी नहीं कर सकेगा मैं तुमको एक इस जनम के लिए राजी भागे दो फिर भी अगर वारिस ना बनावे तो तकदीर कहा जाता तुम बच्चिया जानते हो, हम शिवावा से बर्सा लेने के लिए यहाए शिवावा को और बाईकुन को तुम सिवाए दिविद्रिष्टी के देख ना सको ग्यान तो विल्कुल क्लियर मिल रहा है ना हमको बाबा राजयोग सिखलाते हैं उंचे ते उंच वर्सा है वैकुन के बादशाई तो भी पढ़ाई से मिलती है कोई भी राजयोग सिखलाना सके ग्यान तो बिल्कुल क्लियर मिल रहा ना हमको बाबा राजयोग सिखलाते हैं बाबा कहते हैं बार बार ये राजयोग सिखलान के लिए आया हूँ राजयोग सिखला रहा हूँ उंचे ते उंच वर्सा है वैकुंट की बात्स है सो भी पढ़ाई से मिलती है कोई भी राजयोग सिखलाना से हम नर्ष से नारण बनते हैं यह राजयोग सिखलाते ही अंत में हैं तब तो फिर सत्युक में राजारानी बनेंगे यह मुस्लू के लड़ाई प्रसीद है गिता से देवी देपता धर्म की स्थापना हुई उस समय तो और कोई धर्म था ही नहीं बे सब कहां गए बिनाशुम बिलकुल सहज बात है ट्रेन में तो तुम बच्चे बहुत सर्विस कर सकते हो फिर भी प्रजा तो बन जाएगी गाड़ी की डिबाही तुम्हारा प्रजा बन जाएगी बैट केर सुनेंगे तो उनको बहुत अच्छा लगेगा तो आज बाबा हम बच्चों को धारणाओं में कहते हैं एक इस जनम की तकदिर बनाने के लिए शिबाबा को अपनी बारिस बनाना है हर एक से बाब टीचर सत्गुरु तिनों का शो करना है ग्यान क्लियर है मिल रहा है इसलिए सक्षत करके आश्ट नहीं रखनी है सक्षत सर्व समर्थ बाब हमारे साथ है इसलिए भीगिनों से घबराना आए तो आज बाबा हम बच्चों को बरदान दे रहे है मेरा बाबा के समर्थी सर्व द्वरा समर्थियों का अधिकार राप्त करने वाले समर्थ आत्मा बाबा कल अप पहले किसमती आते ही बच्चे कहते हैं मेरे हो और बाब कहते हैं तुम मेरे हो इस मेरे पन के स्मुति से नया जीवन नया जहान मिल गया और सदा के लिए मेरा बाबा इस स्मुति सरुप में टिक गये इस स्मुति के रिटर्ण में समर्थे सरुप बन गये जो जितना स्मुति में रहते हैं उतना उन्हें समर्थियों का अधिकार प्राप्त होता है टो आज बाबा ह हम बच्चों को श़ोगा दे रहे हैं, हडवकर करके साथ-साथ स्थिती में भी सदाहाड मतलब मच्ण बना। लोज के मुर्ली गनसर रहम सौमाल लेंगे, मैं सर्वसमर्थ पर्मात्मा के संथान सर्वसमर्थ आत्मा। मुरली को और गहरी इरती से चिंतन करते हैं निरंतर शिवाबा की आद में रहना है कि सर्विशक्ति बान बाबा मेरे मस्तक के उपर छत्र चाय के रूप में चोविश घंटी चमक रहे उनकी किरने मुझे पर पड़ रही है और मैं आत्म सितारा पावन बनता जा रहा हूँ मुस्कुराते रहे आगे बढ़ते रहे पुरुशार्थ करते रहे खुश रहे स्वस्त रहे मस्त रहे ओम शांती ओम शांती ओम शांती ओम शांती